हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रदीप स्वागत करता हूं आप सभी का अपने एक नए वीडियो में। फ्रेंड्स, Staff selection commission ने eastern region kolkata के कैंडिडेट्स के लिए junior Hindi translator, junior translator and senior Hindi translator examination 2022 भर्ती के टीयर वन एग्जाम का application status check करने का और admit card download करने का लिंक जारी कर दिया है। इसके साथ ही इस एग्जाम का डेट भी क्लियर कर दिया है, जो कि 1 अक्टूबर 2022 है। तो आप इस वीडियो पर बने रहें, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने इस एग्जाम का status किस तरह से चेक करोगे और अपना admit card किस तरह से डाउनलोड करोगे। अगर आज का ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगे तो सब्सक्राइब करके जुड़े रहे हमारे साथ। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो eastern region kolkata के लिए SSC JHT JT and SHT 2022 भर्ती का application status check करने और admit card download करने के लिए सबसे पहले आपको staff selection commission के eastern region kolkata के ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा। आपके सुविधा के लिए इस वेबसाइट का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके जैसे ही उस दिए हुए लिंक पर क्लिक करोगे आप इस वेबसाइट तक आसानी से पहुंच जाओगे। इस वेबसाइट पर आने के बाद आपको इसके नोटिफिकेशन सेक्शन में चले जाना है, जहां पर आपको लिखा हुआ देखने को मिलेगा know your status of junior Hindi translator, junior translator and senior Hindi translator examination 2022। आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आप एक नए पेज पर पहुंच जाओगे और इस नए पेज में जो भी इंफॉर्मेशन आपसे मांगा जाए वो सारा इंफॉर्मेशन एंटर करके आप अपने एप्लीकेशन का status check कर सकते हो। इसके लिए आपको अपना रोल नंबर या रजिस्ट्रेशन आईडी नंबर यहाँ पर एंटर करना होगा। अगर आपको अपना रोल नंबर या रजिस्ट्रेशन आईडी नंबर पता नहीं है तो कैंडिडेट्स नेम यानी कि आपको अपना नाम यहाँ पर एंटर करना होगा। या तो अपना रोल नंबर या रजिस्ट्रेशन आईडी या फिर अपना नाम एंटर करने के बाद आपको अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद नीचे आपको एक सम मिलेगा, इस सम को सॉल्व करके यहाँ पर एंटर करना होगा। सम को सॉल्व करके एंटर करने के बाद नीचे आपको नेक्स्ट लिखा हुआ देखने को मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करोगे आपको अपने एप्लीकेशन का status देखने को मिल जाएगा। इसके साथ ही आपके एग्जाम से तीन या चार दिन पहले आपको अपना admit card download करने का ऑप्शन मिलेगा, आप अपना admit card download कर सकते हो। आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। इसके साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।